Hello all and welcome to Recognition IAS. Geography optional classes में फिजिकल geography के डिस्कशन में हम लोग देख रहे हैं Geomorphology का टॉपिक, और इसमें हम लोगों ने लास्ट टू क्लासेस में कुछ बेसिक कंसेप्ट्स के बारे में डिस्कस किया था। धीरे-धीरे हम लोग इसी बेसिक कंसेप्ट्स को थोड़ा सा और हायर वर्जन पे लेकर के जा रहे हैं, but we have a limit obviously. Beyond that obviously you have to go through with the advance geography courses. फिलहाल हम लोग जो शुरू करने वाले हैं वो लास्ट क्लास के ही कंटिन्यूएशन में स्टार्ट करेंगे and today we are going to see fold mountains and its type. जितनी भी चीज़ें होती हैं उन सब के बारे में देखेंगे। तो फटाफट शुरू करते हैं हम लोग। Let us start, let us complete and let us crack. But before that these are our contact details and these are available courses on YouTube. These are study material course, test series based course and advanced geography course जो कि फिफ्थ ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो रही है, where advanced concept of some reference books and magazines will be discussed here. अधिक जानकारी के लिए आप लोग इसी Email id पर आप ईमेल करके अपनी जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। सिलेबस अगर देख लें तो ऑलरेडी हम लोग सिलेबस देख रखे हैं, जहां पर हम लोगों ने ऑलरेडी कवर करने के दौरान में ओरिजिन एंड इवोल्यूशन को कवर कर लिया है, इंटीरियर ऑफ द अर्थ के बारे में कवर कर रखे हैं, plate tectonic and continental drift को कवर कर लिए हैं एंड वोल्केनिक इरप्शंस को वगैरह को डिस्कस हम लोग कर चुके हैं। जो बचे हुए पोर्शन है जैसे endogenetic, exogenetic forces and factors controlling landform development, ये दोनों हम लोग आज के सेक्शन में देखने वाले हैं। And in the next session we will see the geo, जो जियोमैग्नेटिज्म का टॉपिक है, जियोसिंक्लाइन का टॉपिक है और आइसोस्टेसी का टॉपिक है। इसके अलावा देखिए माउंटेन बिल्डिंग का टॉपिक। देखिए ये सारे टॉपिक्स हालांकि देखने में छोटे-छोटे लगते हैं but there are lot more to discuss. बहुत सारी चीज़ें होती हैं डिस्कस करने के लिए and there are many more theories जिसमें काफ़ी छोटे-छोटे डिफरेंसेस होते हैं जिसकी वजह से काफ़ी टाइम लग जाता है। तो कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग अपने डिस्कशन को पार्ट वाइज करते रहेंगे and we will try to cover all the things, all the discussions which is there in the book and which is beyond the books also. सब कुछ डिस्कस करेंगे। फिलहाल आज का टॉपिक हम लोग देखने वाले हैं factors controlling landform development and endogenetic and exogenetic forces. फिलहाल अगर देखें तो देखिए देयर आर लैंडफॉर्म्स। अब लैंडफॉर्म्स में क्या चीज़ें होती हैं? Landform is basically the surface of the earth is uneven and some parts may be rugged and some flat. The earth has a immensurable variety of landform. तो हमारे पास तरह तरह के लैंडफॉर्म्स होते हैं। लैंडफॉर्म का मतलब क्या होता है? लैंडफॉर्म का मतलब होता है all the features of the land. तो all the features of land या फिर आप बोल सकते हैं कि crust. This can be a continental crust and this can be oceanic crust also. और दोनों ही जगहों पर आपको लैंडफॉर्म्स मिलेंगे, दोनों ही जगहों पे, चाहे वो लैंडफॉर्म आपके कॉन्टिनेंट पे हो चाहे वो लैंडफॉर्म आपके ओशियंस पे हो।
कॉन्टिनेंट की जो लैंडफॉर्म है वो हम लोग Geomorphology में ही डिस्कस करते हैं, लेकिन जो ओशियन के जितने भी लैंडफॉर्म्स होते हैं उसे हम लोग ओशियनोग्राफी में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर ओशियन बॉटम रिलीफ स्ट्रक्चर्स इसके रूप में हम लोग देखेंगे। बाकी छोटी-मोटी और भी चीज़ें होती हैं जो वाटर के लेवल के ऊपर आ जाती हैं या ओशियन लेवल पे आप आ जाती हैं, उसको भी हम लोग जो है Geomorphology में ही डिस्कस करते हैं। आगे अगर बात करें तो देखिए these landforms are basically result of two process. वो कौन से दो प्रोसेस होती हैं? एक होती है जो इंटरनल प्रोसेस होती है और दूसरी होती है जो एक्सटर्नल प्रोसेस होती है। Internal process lead to upliftment and sinking of earth surface and external forces जो होती हैं they are continuous wearing down, और एक तरीके से ये कह लीजिए कि ये अर्थ के सरफेस के ऊपर लगती हैं। अर्थ के सरफेस के ऊपर में जितने भी एजेंट्स हैं, चाहे वो आपके ग्राउंड वाटर हो, चाहे वो रिवर हो, चाहे विंड हो, चाहे ग्लेशियल हो या फिर ओशियानिक वेव्स वगैरह हो, ये सारी की सारी एक्सटर्नल प्रोसेस होती हैं। इंटरनल प्रोसेस में ऑलरेडी आप लोग देख लिए हैं कि there are lot more pressure and lot more temperature interior of the earth, और इस कारण से नए नए forces, thermodynamic forces and all that forces लग रहे होते हैं जो कि अल्टीमेटली अर्थ के सरफेस को मॉडिफाई कर रहे होते हैं। अगर हम लोग एक्सटर्नल प्रोसेस में ही देखें तो देयर आर सम स्टेजेस, जैसे एक इरोजन होती है जहां पर बेसिकली तोड़ फोड़ होती है, और दूसरी होती है डिपोजिशन जहां पर बेसिकली एक जगह पर ये डिपॉजिट होते हैं। जो इरोडेड मटेरियल होते हैं वो बेसिकली धीरे धीरे डिपॉजिट हो रहे होते हैं दूसरी दूसरे जगहों पे। And in the format of deposition and the environment which is present in that landform, around that landform, वो उसे मॉडिफाई करते हैं और अल्टीमेटली एक किसी लैंडफॉर्म का फॉर्म दे देते हैं। Erosion and deposition process are carried out by running water, ice, winds and all that. बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम लोग ऑलरेडी देख लिए हैं। अब इन लैंडफॉर्म को हम लोग एलिवेशन और स्लोप के हिसाब से अलग-अलग तरीके से डिसाइड करते हैं। जैसे एक हो गया जिसे माउंटेन बोलते हैं जो काफ़ी हाइट पे होती है, इसके अलावा प्लेटू होते हैं जो रिलेटिवली कम हाइट के होते हैं, फिर इसके बाद आपकी प्लेन हो जाती है, और फिर अल्टीमेटली ये वो पूरा स्ट्रक्चर है जिसके थ्रू लैंडफॉर्म डेवलपमेंट या कह लीजिए लैंडफॉर्म डेवलपमेंट के लिए जो रिस्पॉन्सिबल फोर्सेज होती हैं वो काम करती हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो basically there are two broadly two forces, एक होती है जो एंडोजेनेटिक फोर्स होती है और दूसरी होती है जो एक्सोजेनेटिक फोर्स होती है। एंडोजेनेटिक का मतलब ये हो गया एक तरीके का internal force, this is internal force जो कि इंटीरियर ऑफ द अर्थ में लगता है, this is interior of earth. और जो एक्सोजेनेटिक फोर्सेस होते हैं ये बाहरी एजेंट के कारण होते हैं, या फिर कह लीजिए कि this is exterior of earth, this is exterior of earth. Earth के बाहर में जो भी सरफेस है वहां पर जो लग रहा है उसे हम लोग ये एक्सोजेनेटिक फोर्स बोलते हैं। एंडोजेनेटिक अगेन दो टाइप के होते हैं, एक होता है जिसे हम लोग डायस्ट्रोपिक फोर्स बोलते हैं और दूसरी होती है जिसे हम लोग सडन फोर्स बोलते हैं।
Both the, both these forces are known as constructive force. दोनों को ही कंस्ट्रक्टिव फोर्स बोला जाता है क्योंकि ये कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे होते हैं, कोई ना कोई लैंड फॉर्म डेवलपमेंट का काम करते हैं। तो कहीं पर भी अगर आपको ये बोल दिया जाए कि endogenetic forces are constructive forces, तो that statement would be correct statement. Clear? Now diastrophic forces basically again दो टाइप के होते हैं, एक होता है जिसे एपीरोजेनिक फोर्स बोलते हैं और दूसरी होती है जो ओरोजेनिक फोर्स होती है। जो एपीरोजेनिक होती है, एपीरो का मतलब होता है एक तरीके से कॉन्टिनेंट एंड जेनिक का मतलब होता है जेनेसिस, या फिर कह लीजिए कि जो होता है फॉर्मेशन। यानी कि यहाँ पर क्या हुआ, एपीरोजेनिक का मतलब दिस इज कॉन्टिनेंट बिल्डिंग, ठीक है, कॉन्टिनेंट बिल्डिंग ये हो गई। सिमिलरली आपको ओरोजेनिक मिल जाएगा। ओरोजेनिक का मतलब होता है, ओरोजेनिक का मतलब होता है माउंटेन एंड जेनी का मतलब बिल्डिंग। तो एक तरीके से क्या हो गया, this is mountain building process या mountain building force. Clear? Okay, now जो आपका एपीरोजेनिक फोर्स होता है इसे अगेन दो सब पार्ट में डिवाइड किया जाता है। एक होती है जो अपवर्ड मूवमेंट होती है जिसे इमरजेंस बोलते हैं, दूसरी होती है डाउनवर्ड मूवमेंट जिसे हम सबमर्जेंस बोलते हैं। Again this is very important. यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, अपवर्ड का मतलब ये होता है जहाँ पर कॉन्टिनेंट ऑब्वियसली ओशियन सरफेस के ऊपर है एक तरीके से, this is ocean surface and this is continent. तो जहाँ पर कॉन्टिनेंट एक्सपोज्ड होता है, ऊपर होता है, वो एक तरीके से इमरजेंट फॉर्मेट होता है। और दूसरी होती है जहाँ पर आर्चीपेलागोज होते हैं, आर्चीपेलागोज लाइक आपकी अंडमान एंड निकोबार, ये कंप्लीटली जो है सबमर्ज्ड पोर्शन है and this is also known as the downward movement of the epeirogenic forces. तो इस तरीके से हमारी कॉन्टिनेंट बिल्डिंग होती है जो दो टाइप के होते हैं, दोनों ध्यान में रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है and they are radial in nature, ये ध्यान में रखिएगा, they are radial in nature. Radial होने के कारण ही काफी ज्यादा ब्रॉड होते हैं ये, और ब्रॉड होने के कारण ही बड़े-बड़े स्ट्रक्चर्स लाइक कॉन्टिनेंट ये बनाते हैं। क्लियर? इसके बाद दूसरी होती है जिसे हम लोग बोलते हैं सडन फोर्सेज। ये सडन फोर्स जो होती है, सडन फोर्स से पहले अगर पहले हम लोग ओरोजेनी के बारे में डिस्कस कर लिया जाए, बिकॉज, uh, ये छूट गया है। ओरोजेनी के बारे में अगर देखेंगे तो there are again sub part. एक होती है जो टेंशनल फोर्स होती है और दूसरी होती है जो कंप्रेशन फोर्स होती है। Suppose this is any form, कोई भी फॉर्म है, चाहे वो लैंड हो चाहे ओशियन का हो, दो तरीके से इस पे फोर्स लग सकता है, एक इस तरीके से लग सकता है एंड सेकंड इस तरीके से लग सकता है। एक तरफ में क्या हो रही है, ये खींचा, इसमें खींचाव हो रहा है, मतलब यहाँ पर टेंशन आएगा और इस टेंशन के कारण इसे हम लोग, हम लोग, हम लोग बोलते हैं टेंशनल फोर्स। और दूसरे साइड में इसे कंप्रेस करने की कोशिश की जा रही है, इसे दबाने की कोशिश की जा रही है और इसी वजह से इसको बोलते हैं कंप्रेशनल फोर्स। दोनों में आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा। अगर आप प्लेट टेक्टोनिक के फॉर्मेट में से अगर देखेंगे तो they are diverging in nature, तो ये एक तरीके से डाइवर्जिंग इन नेचर है और ये एक तरीके से कन्वर्जिंग इन नेचर है, तो ये कन्वर्जिंग हो गया।
क्लियर? ओके, अगर हम लोग टेंशनल फोर्स को ही देखें तो they are, they are also known as crustal fractures. तो ये क्रस्टल फ्रैक्चर होते हैं क्योंकि अगेन देखिए डाइवर्जिंग है तो ऑब्वियसली आगे जाकर के इस तरीके से ये भी रिफ्ट वैली टाइप की सिस्टम लेकर के आएगा एंड दे विल ट्राई कि यहाँ पर जो है एक तरीके का फ्रैक्चर निकल के आ जाए। तो नीचे ऑब्वियसली कन्वेक्शन करंट्स हैं ही, हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर है ही, तो वोल्केनिक इरप्शन के कारण से यहाँ पर फ्रैक्चर आ सकती है। अब ये फ्रैक्चर जो होती है वो दो तरीके से होती है, एक होती है क्रैकिंग के फॉर्मेट में और दूसरी होती है फॉल्टिंग के फॉर्मेट में या फिर फॉल्ट्स के फॉर्मेट में। जैसे अगर हिमालयन इको हिमालयन सिस्टम में अगर देखा जाए, दिस इज हिमालयन सिस्टम, हमारे पास तीन तरीके की फॉल्ट है यहाँ पर। One fault is known as M B T, main boundary thrust. Second होती है जिसे हम लोग एम सी टी बोलते हैं, मेन सेंट्रल थ्रस्ट, और एक होती है एच एफ एफ जिसे हम लोग बोलते हैं हिमालयन फ्रंट फॉल्ट। तो पेपर टू में आप लोगों ने इन सारे सेक्शंस को जो है पढ़ लिया होगा, ऑलरेडी हम लोग इसको डिस्कस कर चुके हैं। तो I am just linking all these faults with the paper one main discussion of the topic. Clear? जो कंप्रेशन फोर्स होती है वो भी अगेन इसे हम लोग क्रस्टल बेंडिंग के नाम से जानते हैं, क्योंकि देखिए जब आप किसी चीज को कंप्रेस करेंगे obviously it will deform its structure. तो कुछ इस तरीके से ये डिफॉर्म कर जाएगा क्योंकि यहाँ पर कंप्रेशन हो रही है। This is something like fold mountain, जैसा कि हम लोगों ने कन्वर्जेंट बाउंड्री में ही डिस्कस किया था। अब यहाँ पर क्या होगा, अप वार्पिंग इस तरीके से देखने को मिलेगा और डाउन वार्पिंग देखने को मिलेगा। तो बेसिकली एक वार्पिंग देखने को जरूर मिलेगी। And this can be in of two type, one is up warping, second one is down warping. Up warping and down warping. Clear? हालांकि अभी हम लोग इसको और भी डिस्कस करेंगे in the name of geosyncline. जहां पर दो फॉर्मेट होती है, एक होती है जिसे हम लोग सिंक्लाइन बोलते हैं और दूसरी होती है एंटी क्लाइन। अभी हम लोग थोड़ी देर में देखेंगे। दूसरी चीज होती है जिसे हम लोग फोल्डिंग बोलते हैं। फोल्डिंग का मतलब ही एक तरीके की वार्पिंग ही होती है, but warping is basically the moulded format and folding का मतलब होता है कि ये पूरी तरीके से बेंड हो चुका है। तो काफी छोटा डिफरेंस होता है दोनों के बीच में। अब हम लोग जरा अगर फोल्ड पे आते हैं और folds के बारे में डिस्कस किया जाए तो फोल्ड बेसिकली क्या होते हैं, they are wave like bends. तो you can see this, these are bends but these are permanent bends. ठीक है, एक तरीके से आप बोल सकते हैं इसे परमानेंट बेंड है ये। They can formed in the crustal rock due to tangential compressive force. Tangential compressive force का मतलब क्या हो गया, suppose this is any surface जहां पर हमें इस तरीके की, या दे आर टेंजेंट ऑब्वियसली क्योंकि परपेंडिकुलर है, tangential and they are compressive. Clear?
तो इस तरीके की फोर्स अल्टीमेटली ये हॉरिजॉन्टल मूवमेंट कॉज करती है by the endogenetic forces and they are originating deep within the earth. अब ये जो इंडोजेनेटिक फोर्सेज हैं ऑब्वियसली ये कन्वेक्शन करंट के कारण से ही है और ये कन्वेक्शन करंट एक टेंजेंशियल कंप्रेसिव फोर्स दे रही है। Such bends are called as fold where in some parts are the bend in some are bend down. तो एक तरीके से कुछ ऊपर इस तरीके से होंगे, कुछ नीचे होंगे, तो इस तरीके से हमें बेंडिंग देखने को मिलेगी। जैसा कि अभी मैंने आप लोगों को बताया, इसे हम लोग जियोसिंक्लाइन भी बोलते हैं। ये जियोसिंक्लाइन दो तरीके की होती है। एक जो ये स्ट्रक्चर है, दिस स्ट्रक्चर, इसको हम लोग बोलते हैं एंटीक्लाइन, और जो नीचे गया है वैली टाइप का है, this is called as syncline. Clear? अभी हम लोग और भी इसको डिस्कस करेंगे। तो these are upfolded rock strata in arc like form are called as anticline, while the down जो नीचे चली गई है उसे हम लोग सिंक्लाइन बोलते हैं। तो जो लिम्ब है, लिम्ब का मतलब जो अपलिफ्टेड पोर्शन है which is shared between anticline and compared syncline are called as middle limb. अब जैसे मान लीजिए कि हमारा जरूरी थोड़े इसी तरीके से हो, हमारा हो सकता है कि कुछ इस तरीके से हो, तो इसे हम लोग मिडिल लिम्ब बोल सकते हैं, जहां पर एंटीक्लाइन और सिंक्लाइन के बीच में कोई कंपेयर्ड एक सिंक्लाइन आती है। तो the place which bisect the angle between two limbs of the anticline and middle limb of syncline, इसे हम लोग बोलते हैं एक्सिस ऑफ फोल्ड या फिर एक्सियल प्लेन। अभी ये सारा कुछ आपको समझ में आएगा। In fact one second, let me erase it and show it on figure. यहां पर आपको देखिए, आपको देखने को मिलेगा कि देखिए दीज आर द बेंड्स, ये वो बेंड है जहां पर इसे आप लोग बोलेंगे सिंक्लिनल प्लेन, ठीक है, ये सिंक्लाइन है, ये देखिए डाउनवर्ड स्लोप है, एंड ये एंटीक्लाइन है जो कि अपवर्ड स्लोप है। तो ये आपका हो गया anticline, this is anticline. Clear? अब ये तो है नहीं कि टू डी फिगर है, this is three D figure. तो थ्री डी फिगर का मतलब क्या है कि ये पूरा सिस्टम इस तरीके से होगा, ये पूरा सिस्टम इस तरीके से होगा। तो यहां पर इसकी एक एक्सिस आपको मिलेगी अलोंग विच ये टर्न कर रहा है। जैसे मान लीजिए ये सर्कल है सपोज, तो ये इसकी एक फोकस हो गया, पॉइंट हो गया, और इसी के दौरान अगर मूव कर रहा होगा तो this will be called as axis, और इसे ही हम लोग बोलते हैं एंटीक्लाइन है, तो एंटीक्लाइन की ये एक्सिस बन गई, ठीक है, एंटीक्लिनल एक्सिस। दूसरी होती है एक्सियल प्लेन। एक्सियल प्लेन का मतलब होता है जहां पर ये मूव कर रही है। जैसे कि अगर इस पॉइंट पे अगर आप देखेंगे तो इस पॉइंट के अलोंग में ही चीजें जो मूवमेंट हो रही है, वॉर्पिंग हो रही है, फोल्डिंग हो रही है, वो हो रही है, तो इसे हम लोग बोलते हैं axial plane. In the similar nature अगर आपको पूछा जाए कि व्हाट इज सिंक्लिनल एक्सिस, तो अगेन आप बता लेंगे कि ये वाला जो यहाँ पर एक्सिस आएगा उसे हम लोग बोलेंगे सिनक्लिनल एक्सिस। उसी तरीके से ऊपर में आपकी क्या है, anti, anticlinal axis. Clear, okay. यहां पर अगर आप देखेंगे वापस से तो ये आपको एक एंटीक्लाइन मिल रही है, फिर वापस एक सिंक्लाइन मिल रही है, and these are called as fold. ये दोनों ही फोल्डेड फॉर्मेट में है। क्लियर। और भी कई सारी चीजें हैं यहाँ पर डिस्कस करने को, अभी हम लोग वन बाय वन करके डिस्कस कर ही रहे हैं, लेकिन थोड़े से यहाँ पर अभी टेक्निकल पॉइंट्स बचे हुए हैं, उनको पहले डिस्कस कर लिया जाए, देन हम लोग आगे बढ़ते हैं। फिलहाल हम लोग डिस्कस कर रहे थे the limb which is shared between anticline and its comparative syncline is called as middle limb. तो जो एंटीक्लाइन और सिंक्लाइन के बीच में जो भी लिम्ब, जो भी स्ट्रक्चर्स आ रहे हैं उनको हम लोग मिडिल लिम्ब बोलते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, देखिए यहां तो काफी सिमेट्रिकल फॉर्मेट में बनाया गया है, लेकिन अगर सिस्टम कुछ इस तरीके से आ जाए, यहां पर इस तरीके से आ जाए, तो आप क्या बोलेंगे? दिस इज एंटीक्लाइन, ये हो गया आपका एंटीक्लाइन, और यहां पर आपका हो गया ये सिंक्लाइन। इन दोनों के बीच में आपको छोटे-छोटे जो सिस्टम दिख रहे हैं इसे हम लोग बोलते हैं मिडिल लिम्ब। यही होता है मिडिल लिम्ब। क्लियर हो गया क्या चीज है मिडिल लिम्ब का मतलब? अब जरूरी नहीं है कि आपकी जो सिंक्लाइन और एंटीक्लाइन हो वो ग्लोबल सिंक्लाइन और ग्लोबल एंटीक्लाइन या फिर उस स्ट्रक्चर का सबसे बड़ा सिंक्लाइन सबसे बड़ा एंटीक्लाइन हो। इसी वजह से जो भी बड़े-बड़े या फिर दो जो ऑब्जर्व्ड सिंक्लाइन और एंटीक्लाइन होते हैं उनसे हम लोग सिंक्लाइन और एंटीक्लाइन बोल देते हैं। और जो बचा हुआ पोर्शन होता है, मतलब कि जो बीच में होते हैं उनके, उसे हम लोग या तो लोकल लेवल पे सिंक्लाइन जिन, अ, और एंटीक्लाइन बोल तो सकते हैं, बट ब्रॉड लेवल पे इन द जियोलॉजी उसे हम लोग बोलते हैं कि ये एक तरीके का मिडिल लिम्ब स्ट्रक्चर है। क्लियर हो गया? देखिए ये सारे क्वेश्चंस आपसे शॉर्ट नोट में पूछे जा सकते हैं, तो इस पे बेटर क्लैरिटी रखना काफी इंपॉर्टेंट है। आगे अगर बात किया जाए तो हमारे पास कुछ और भी टेक्निकल नेम्स आ जाते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं डिप। डिप का मतलब होता है एक तरीके से आप बोल सकते हैं दिस इज डिप एंगल। एक तरीके से ये जितनी भी चीजें हैं आपको ज्यादा बेटर तरीके से मिलेंगी और इसी तरीके की चीजें मिलेंगी जब हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के बारे में या मैग्नेटिज्म के बारे में डिस्कस करेंगे। कई सारी चीजें वहां पर होती हैं, जैसे डिप एंगल होती है, इंक्लिनेशन एंगल होती है, ठीक है, मेरिडिनल होती है, तो बहुत सारी चीजें होती हैं वहां पर भी, उसको भी हम लोग देखेंगे टेक्निकल तरीके से। फिलहाल अगर देखें यहाँ पर डिप क्या होती है, तो डिप का मतलब होता है कि the inclination of the rock bed with respect to horizontal plane is termed as dip. अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब आपको यहां पर समझ में आएगा ज्यादा अच्छे से।
देखिए, this is suppose any landform, मान लेते हैं कोई लैंडफॉर्म है, ऑब्वियसली ये अपलिफ्टेड लैंडफॉर्म है, अपलिफ्टेड है मतलब कि इसका अपना हाइट है। अब इसमें अगर आप देखेंगे तो देखिए अलग-अलग सरफेस से बना है, जैसे this is surface number 1 और surface, surface you can say और it is a material, this is 1, this is 2, this is 3, this is 4, this is 5, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल से बने हैं, you can say this as a sedimentary materials. अब देखिए यहां पर जो आपका सरफेस है, इस सरफेस की जो ये स्लोप है इसे ही हम लोग बोल रहे हैं डिप एंगल। तो यू कैन से दिस, एक हॉरिजॉन्टल लाइन से इसकी जो स्लोप है इसको अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो इसे आप बोल सकते हैं कि डिप एंगल है ये। सिमिलरली होती है इसकी एक स्ट्राइक। स्ट्राइक का मतलब भी अगेन वही चीज़ हो जाती है, यहाँ पर हॉरिजॉन्टल से ये कितना ज़्यादा शिफ्टेड है, हॉरिजॉन्टल से एक तरीके से कितना ये एंगल बना रहा है उसे ही हम लोग बोलते हैं स्ट्राइक। तो यहाँ पर दो तरीके की है बेसिकली सिस्टम, एक है कि इसकी जो प्लेट है उसकी स्लोप, वर्टिकल स्लोप क्या है, और दूसरी है हॉरिजॉन्टल स्लोप क्या है। तो जो हॉरिजॉन्टल स्लोप है उसे हम लोग स्ट्राइक बोलते हैं और जो वर्टिकल स्लोप है उसे हम लोग डिप बोलते हैं। तो I guess आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि यह क्या सिस्टम है, ठीक है। जैसे कि अगेन एक बार थोड़ा सा फिर से देख लीजिए, this is suppose what, this is dip, ये एक तरीके का डिप है, 180 से माइनस कर देंगे आपको डिप मिल जाएगी। और दूसरी सिस्टम है यहां से, यहां से this is parallel system, and now यहां से अगर आप स्ट्रक्चर लेंगे दिस इज हॉरिजॉन्टल एंगल, अगर आप थ्री डी अगर आप एज्यूम कर पा रहे होंगे तो ये स्ट्राइक निकल जाएगा। Clear? Okay, now coming back to our जो भी यहाँ पर डिस्कशन था, अगर यहाँ पर देखेंगे तो आप एक बार वापस से अगर इसे रीड करिए तो inclination of the rock bed with respect to horizontal plane is termed as the dip. तो हॉरिजॉन्टल से लेकिन रॉक बेड की जब लेते हैं तो उसे हम लोग बोलते हैं डिप। क्लियर हो गया। इट ऑल डिपेंड्स कि आपका रेफरेंस पॉइंट क्या है और उस रेफरेंस पॉइंट के हिसाब से आपकी vertical angle and horizontal angle change होती रहेगी। The direction of maximum slope down a bedding plane और angle between the maximum slope and horizontal plane, ये दो एंगल हम लोगों को कैलकुलेट करना होता है, देखना होता है तो स्टडी द लैंडफॉर्म। और इस स्टडी के बेसिस पे जो जियोलॉजिस्ट होते हैं वो आगे की स्टडी कर रहे होते हैं, but that is not required for us, that is not in our syllabus, तो उसे हम लोग नहीं देखेंगे, हम लोग केवल और केवल डिप एंड उसके रेफरेंस को ही देखेंगे। जो एंगल ऑफ डिप मेजर की जाती है उसके लिए एक डिवाइस होती है, उसे हम लोग बोलते हैं क्लिनोमीटर। जैसे कि बैरोमीटर एंड ऑल दैट होता है ना, सेम वैसे ही यहाँ पर हमारे पास क्लिनोमीटर होती है जिसके थ्रू हम लोग एंगल ऑफ डिप को मेजर करते हैं।
आगे अगर देखें तो हमारे पास दो और सिस्टम आ गए हैं, one is called as anticline and second is syncline. Anticline का मतलब होता है they are divided into two types on the basis of dip angle. एक होती है जिसे जेंटल एंटीक्लाइन बोलते हैं, जहां पर डिप, डिप एंगल जो है वो लेस देन 40 डिग्री होती है, कई बार तो 1 और 2 डिग्री भी हो जाती है। और एक होती है जो स्टीप एंटीक्लाइन होती है, जहां पर जो एंगल होता है वो 40 टू 90 डिग्री होती है। सिमिलरली सिंक्लाइन होती है। सिंक्लाइन में ये क्या होती है, डाउन फोल्डेड होती है। अभी हम लोगों ने देखा था this was the, this is the structure of syncline. तो यहाँ पर down folded rock bed due to compressive force caused by horizontal tangential force, इसे सिंक्लाइन बोलते हैं। These are trough like structure in which, uh, beds are on either side incline towards the middle part. तो ये आपको क्लियर हो गया होगा सिस्टम। अब यहाँ पर हमारे पास दो तरीके का सिस्टम आ गया, एक जिसे एंटी क्लिनोरियम बोला जाता है और दूसरा होता है जिसे सिंक्लिनोरियम बोल रहे हैं। क्या सिस्टम है ये, देखिए, ये तो हम लोगों ने ऑलरेडी डिप और स्ट्राइक के बारे में बात कर लिया। This is the structure. यहां पर अगर आप देखेंगे तो कई सारे छोटे-छोटे सिंक्लाइन एंटीक्लाइन है और एक बड़ा सिंक्लाइन एंटीक्लाइन है, फिर छोटे-छोटे ये एक तरीके से स्ट्रक्चर देखेंगे। लेकिन अगर एक ब्रॉड स्केल पे अगर आप देखेंगे तो on a broader scale this is a anticline and this is syncline, फिर एक एंटीक्लाइन आ गया। लेकिन within this syncline anti anticline छोटे-छोटे बहुत सारे सिंक्लाइन एंटीक्लाइन सिंक्लाइन एंटीक्लाइन ये सब बने हुए हैं ना। अब ये जो एंटीक्लाइन के ऊपर में छोटे-छोटे सिंक्लाइन और एंटीक्लाइन का स्ट्रक्चर होता है, इसे ही क्यूमुलेटिवली बोला जाता है एंटीक्लिनोरियम। सिमिलरली सिंक्लाइन पे कई सारे जो छोटे-छोटे एंटीक्लाइन सिंक्लाइन स्ट्रक्चर्स बने हुए हैं, इनको भी हम लोग क्यूमुलेटिवली बोलते हैं सिंक्लिनोरियम। क्लियर हो गया दोनों में क्या अंतर है या क्या चीज़ है? तो ये ध्यान में रखना है हमें कि आखिर में इन दोनों के बीच में क्या एक्चुअल में रिलेशन है। आगे बात करते हैं। अब हमारे पास कुछ टेक्निकल टर्म्स आ जाते हैं और इनके बारे में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट नोट में आपसे पूछा जा सकता है कि what is the type of fold है या what type of folds are there in any geosyncline structures. तो there are certain type of faults या फिर सर्टेन टाइप ऑफ फोल्ड्स, दोनों अलग चीज़ें हैं, दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे। पहले फोल्ड देख लें। तो हमारे पास जो फोल्ड्स होते हैं वो बेसिकली कुछ टाइप के होते हैं। जैसे कि एक होता है जिसे हम लोग सिमेट्रिकल फोल्ड बोलते हैं। यहाँ पर देखिए फोटो भी आ गई है। सिमेट्रिकल फोल्ड होती है, दूसरी होती है इसे एसिमेट्रिकल फोल्ड बोलते हैं, तीसरी होती है आइसोक्लिनल फोल्ड, फिर होती है ओवरटर्न्ड एंड लास्टली होती है रिकम्बेंट फोल्ड। सिंगल लाइंस लिखे गए हैं ताकि आपको क्लैरिटी आ जाए। देखिए यहाँ पर सिस्टम क्या है। जो सिमेट्रिकल है ये होती है one in which axial plane is vertical. जैसे देखिए this is the axial plane, जहां पर ये सिस्टम आपको इस तरीके से मिलेगा।
ये तो यहाँ पर आपको सिमेट्रिकल फोल्ड मिल रहे हैं, मतलब इस लाइन के दोनों ओर में this is the symmetry, you can also this, this is symmetry, ठीक है। तो जितना फॉर्मेट है दिस इज सिमेट्री, ठीक है। तो ये एक तरीके से सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर हो जा रही है जहाँ पर आपको मिरर इमेजेस मिलते जा रहे हैं। एसिमेट्रिकल क्या होती है? एसिमेट्रिकल का मतलब होता है, देखिए this is the slope and this is something different. तो यहाँ पर जो सिमेट्री होनी चाहिए वो सिमेट्री यहाँ पर डिस्टर्ब हो गई है, वो यहाँ होना चाहिए था but this is something like here, तो इस तरीके से हो गई है। तो इसे आप लोग बोल देंगे कि ये एसिमेट्रिकल फोल्ड है। तो one is symmetrical fold, second one is asymmetrical fold. फिर आती है आइसोक्लिनल फोल्ड। आइसोक्लिनल का मतलब क्या होता है कि these fold has limbs that are essentially parallel to each other. अब ये पैरेलल टू ईच अदर का मतलब क्या चीज होती है? देखिए ये स्ट्रक्चर है, अगर इस तरीके का हमें फोल्ड मिल गया तो क्या हो गया, they are actually the parallel type का एक पैरेलल हो गया ना, ये देखिए दो तरीके के पैरेलल हो गए। तो यहाँ पर देखिए यही सीन है कि they are coming down, down and down and now this is parallel system, they are parallel system. तो ये हो गया आइसोक्लिनल। ओवरटर्न का मतलब क्या होता है कि they are highly inclined axial plane such as strata. अब देखिए suppose this is a normal, this is normal symmetrical fold, लेकिन वही अगर कुछ इस तरीके से हो जाता है तो हम लोग उसे बोलते हैं कि एसिमेट्रिकल है। जब ये पैरेलल हो जाता है तो उसे हम लोग बोल देते हैं कि ये आइसोक्लिनल है। लेकिन अगर ये ओवरटर्न हो गया, जैसे मान लीजिए ये स्ट्रक्चर है, अब ये आगे बढ़ करके यहीं से स्टार्ट हो गया, तो अब जो अगला हमें देखने को मिलेगा इन द पिक्चर तो वो कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। तो ये जो सिस्टम बना है वो ओवरटर्न हो गया because it has replaced these materials. Lastly आ जाती है recumbent fold, they are essentially horizontal axial planes. तो ये जो आपको फिफ्थ स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है this is horizontal structure and they are known as recumbent fold. Clear हो गया। यहाँ पर आपको ओवरटर्निंग देखने को मिल रही होगी, दिस इज ओवरटर्निंग, जहाँ पर parallelly it has tried to overturn the next fold. तो ये सिस्टम आपको देखने को मिल गया होगा। देखिए ये काफी बेसिक है और these are the things you should at least know, या फिर इसकी जो डिटेल्स और इसके और भी जो सब टाइप हैं और थोड़ी सी और जियोलॉजी के बारे में अगर डिस्कस करना हो तो एडवांस geography कोर्स में हम लोग उसे करेंगे। तो जो इंटरेस्टेड होंगे एडवांस geography कोर्स के लिए they can subscribe for that. The details have already been given in, um, initial stages of the lectures.
आगे अगर देखें तो classification of the fold mountain के बारे में अगर बात किया जाए तो देखिए ऑलरेडी आप लोग इसे एनसीईआरटी या फिर अपने gs के सेक्शन में पढ़ लिए होंगे। These are very basic again. तो जो क्लासिफिकेशन होती है उसे हम लोग कई तरीके से क्लासीफाई करते हैं। एक होता है on the basis of period of origin. तो on the basis of period of origin fold mountain को दो तरीके से डिवाइड किया गया है। एक है जिसे ओल्ड फोल्ड माउंटेन बोलते हैं या old fold, this very old fold mountain या फिर ओल्ड फोल्ड माउंटेन, और होती है जो आपकी, अ, यंग फोल्ड माउंटेन होती है। दूसरी होती है, इसी में ही अगर देखें तो ओल्ड फोल्ड माउंटेन का मतलब क्या है, old fold mountain had their origin before tertiary period, और ये अकॉर्डिंग टू द क्रोनोलॉजी या फिर कह लीजिए जियोलॉजिकल टाइम स्केल इसे डिवाइड किया जाता है। These fold mountains system belong to Caledonian और Hercynian mountain building period fall in the category. Appalachians जो नॉर्थ इंडिया, अ, नॉर्थ अमेरिका में है एंड यूराल जो रशिया में है, ये ओल्ड फोल्ड का ही एग्जाम्पल है। सिमिलरली इंडिया में भी अरावली जो है वो भी एक तरीके का ही कह लीजिए कि pre post pre Cambrian event है जहां पर ये ओरिजिनी बनी हुई है, यानी कि ये भी एक तरीके की ओल्ड फोल्ड माउंटेन है। टर्शरी के बाद जितने भी माउंटेन्स बने हुए हैं जैसे रॉकीज, एंडीज, हिमालयाज, ये सब जो है यंग फोल्ड माउंटेन के अंतर्गत आती है। They are also called as thickening relic fold mountain because of highly rounded features and medium elevation. ये सारी चीजें आपको और भी अच्छे समझ में आएंगी जब हम लोग आगे जाकर के डेविस और पेंक की थ्योरी डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि all these mountains are undergoing through different eroding agents, जिसके कारण से लगातार इन फोल्ड माउंटेन की मॉडिफिकेशन होती रही और इसी कारण से ये रेलिक फॉर्मेट में कई सारे बन गए हैं और ये रेलिक फॉर्मेट बेस लेवल को अचीव करने की कोशिश कर रहा है। इस बेस लेवल की थ्योरी को पॉवेल के द्वारा दिया गया था और यहाँ पर हम लोग बात करेंगे peneplain, pediplain and pan plain के बारे में, सबके बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें से एक थ्योरी दी गई थी डेविस पेंक के द्वारा, दूसरी एलसी किंग के द्वारा और एक पैन प्लेन की दी गई है क्रिकमे के द्वारा। तो हम लोग ये सारी थ्योरीज देखेंगे इन आवर सक्सेसिव क्लासेस। आगे अगर देखा जाए तो top layers are worn out due to erosion, erosional activity and, uh, just like, uh, Aravalli range in India. Aravalli range in India ये भी जो होता है ओल्डेस्ट है, ये ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर लिए हैं। और दूसरी होती है वेरी ओल्ड फोल्ड माउंटेन जो बहुत ही पुरानी है। जियोलॉजिकल टाइम स्केल पे ये 500 मिलियन ईयर्स एगो ये पुरानी रॉक्स हैं। They are rounded features and, uh, rounded is because of the denudation obviously. और ये डेन्यूडेशन बेसिकली यही है। यहाँ पर साइकिल ऑफ इरोजन्स होते हैं या मल्टीपल साइकिल्स ऑफ इरोजन होते हैं, जिसे हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, that is in our syllabus. टूटने के कारण से लो एलिवेशन हो जाती है और इसमें एग्जांपल्स अगर देखें तो लॉरेंशिया माउंटेन हो गया या फिर एल्ग्लोमेन माउंटेन हो गया। तो ये दोनों नाम केवल याद रखिएगा, केवल आपको एग्जाम में आंसर राइटिंग करने के लिए यूज आएगी।
इसके अलावा यंग फोल्ड माउंटेन के बारे में अगर देखा जाए तो यंग फोल्ड माउंटेन जैसा कि अभी बताया टर्शरी पीरियड या फिर उसके बाद की है, and they are grouped under new old fold mountain. इनमें अगर एग्जाम्पल देखें तो रॉकीज, एंडीज, आल्प्स, हिमालयाज, ये सारे एग्जाम्पल्स हो जाते हैं। इसके अलावा देखिए क्लासिफिकेशन ऑफ फोल्ड माउंटेन हम लोग on the basis of nature of fold भी करते हैं। फोल्ड के हिसाब से हम लोग जो क्लासिफिकेशन करते हैं उसमें से एक आती है simple fold mountain. Simple fold का मतलब होता है जिसमें सिंगल जियोसिंक्लाइन और सिंगल एंटीक्लाइन स्ट्रक्चर होती है, and they are looking very simple, और बहुत ही आराम से आप इसे क्लासीफाई, मतलब कि बहुत आराम से इसे आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। दूसरी होती है जहां पर कॉम्प्लेक्स फोल्ड माउंटेन्स होती हैं, जहां पर multiple syncline and anticline structures होती हैं and they are basically fumed into each other. अब ये फ्यूम्ड इनटू ईच अदर का मतलब क्या हो गया? अभी हम लोगों ने बात किया था एंटीक्लिनोरियम एंड सिंक्लिनोरियम के बारे में। ये दोनों के दोनों स्ट्रक्चर्स आप देखेंगे तो एंटीक्लाइन सिंक्लाइन भी होते हैं, लेकिन एज अ होल अगर आप देखेंगे तो एंटीक्लाइन सिंक्लाइन मिल करके एंटीक्लाइन या तो बना रहा होता है या फिर वो सिंक्लाइन बना रहा होता है। तो they are basically complex fold mountains where you can not observe a real structure या फिर a real folding of the mountain. They are basically the collection of the folds. तो जो फोल्ड माउंटेन होते हैं, जो कॉम्प्लेक्स होती है, रॉक स्ट्राटा यहाँ पर इंटेंस कंप्रेसिव फोर्सेस के अंतर्गत आ जाता है। थोड़ी सी फोल्डिंग भी हो जाती है, मतलब थोड़ा सा पुराना भी हो जाता है, और इस पुराना के कारण जो होता है इसमें काफ़ी ज़्यादा फोल्डिंग हो जाती है। In the Himalayas over folds and recumbent folds are often found detached from their root and carried a few hundred kilometre away by the tectonic forces. इसे हम लोग नेप भी बोलते हैं। नेप के बारे में हम लोग और भी आगे डिस्कस करेंगे, और this is again a topic of the advance geography course. Nappe हमारे लिए अगेन काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड शॉर्ट राइटिंग में या शॉर्ट क्वेश्चन के रूप में ये पूछा जा सकता है। अगर हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फोल्ड माउंटेन्स के बारे में बात किया जाए तो fold mountains belong to the group of youngest mountain of the earth and the presence of the fossils suggest that ये एक सेडिमेंट्री रॉक है जहां पर बीच-बीच में सेडिमेंट्स एंड जो सिल्ट है, जो फॉसिल्स है वो मिलता है, जिसके कारण से अगेन हमें कोल या फिर पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स ये सब हमें काफ़ी ज़्यादा मिलते हैं अपने इस सेडिमेंट्री रॉक में या फिर फोल्ड माउंटेन्स में। तो जितने भी आपको फोल्ड माउंटेन्स मिलेंगे they are basically a type of fold mountain. Clear? Fold mountains की जो एक्सटेंट होती है काफ़ी लार्ज लेवल पे होती है। क्यों? क्योंकि सीधी सी बात है, they are, there are, uh, tangential forces which are actually acting beneath it. तो इस कारण से यहाँ पर ये स्ट्रक्चर जो होती है, इसकी जो लेंथ होती है काफ़ी लंबी लंबी हो सकती है। जैसे आप रॉकीज को ही देख लीजिए, एंडीज को देख लीजिए, हिमालयाज को देख लीजिए, पूरे के पूरे कॉन्टिनेंटल, अ, साइड में फैली हुई है। तो पूरे कॉन्टिनेंट मार्जिन पे आपको देखने को मिल जाएगी जितने भी आपकी इस तरीके की रॉक्स हैं। But still there are some of the exceptions, तो एक्सेप्शंस को हम लोग इग्नोर नहीं कर सकते हैं, लेकिन एक्सेप्शंस हमें कहीं ना कहीं दिखा रहे होते हैं कि whatever we know they have their limitations and we have to research and look for the new theories. तो ये रिसर्च का टॉपिक बना रहता है। जनरली फोल्ड माउंटेन में एक कॉन्केव स्ट्रक्चर होती है और दूसरी एक कॉन्वेक्स स्ट्रक्चर होती है, जैसे कि ऑलरेडी हम लोगों ने जियोसिंक्लाइन और एंटीक्लाइन में देखा। वन इज द कॉन्केव और another one is the convex slope. Fold mountain mostly जो होते हैं ये कॉन्टिनेंटल मार्जिन्स पे पाए जाते हैं, जहां पर कॉन्टिनेंट ओशियन की कन्वर्जेंट प्लेट देखने को मिलती है एंड दैट इज वाई वहां पर हमें फोल्ड माउंटेन्स बनते हुए मिलते हैं। Fold mountains are characterized by granitic intrusion. सीधी सी बात है, ग्रेनाइट ऊपर निकल करके आ रहा है, वही डिपॉजिट हो रहा है। अगर कोई और स्ट्रक्चर आता है तो फिर अगेन उसकी डेंसिटी वेरिएशन के कारण से कुछ प्रॉब्लम हो सकती है एंड दैट इज वाई यहाँ पर granite will be a stable structure, a stable format for the development of fold mountains. Recurrent seismicity is a common feature in folded mountain belt. High heat flow often find expression in volcanic activity. अब देखिए ये जितने भी यहाँ पर इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं ये सारे के सारे कहीं ना कहीं या तो प्लेट टेक्टोनिक से रिलेटेड होते हैं या फिर कुछ ना कुछ इसकी केमिकल फीचर से रिलेटेड हैं। इनके बारे में जो बेसिक डिटेल्स हैं और जो भी इसके पीछे की केमिस्ट्री है वो सारा हम लोग डिस्कस कर लिए हैं। बाकी आप लोग इसे एक बार रीड कर लीजिएगा and make your own notes, तो उसे बना लीजिएगा आप लोग, आराम से याद हो जाएंगी सारी चीज़ें। ठीक है, क्लियर। आगे देखें हम लोग तो ब्लॉक माउंटेन हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है। What is block mountain? Block mountain basically होता है because of the faulting on a larger scale. Now the next thing comes कि यार फोल्ड तो ठीक है, what exactly is the meaning of the fault? Fault का मतलब होता है क्रैक एक तरीके का, दिस इज क्रैक, या इसे आप फॉल्ट भी बोल सकते हैं या फिर इसे आप फिशर्स भी बोल सकते हैं। नाउ कुछ क्लैरिटी आ गई होगी। Suppose you have a divergent plate. Divergent plate में अब सीधी सी बात है, जब डाइवर्जेंट होगा तो अब क्या होगा, प्लेट्स जो होती हैं वो ब्रेक कर रही होंगी। अब ब्रेक करने में ऑब्वियसली फ्लेक्सिबल प्लेट्स हैं और फ्लेक्सिबल होने के कारण से यहाँ पर स्ट्रेचिंग होगी। इस स्ट्रेचिंग के कारण से ऑब्वियसली बीच का सरफेस जो होगा वहां पर काफ़ी स्पेस क्रिएट हो जाएगा, लेकिन नीचे से जो है वो लगातार वोल्केनोज या फिर कह लीजिए मैग्मा, हाई प्रेशर जो हाई टेम्परेचर है वो लगातार इसे पुश कर रही है। पुश करने के कारण से अब यहाँ पर वीक सरफेस होने के कारण अब आ जाएगी cracks and these cracks are known as the fault. अब ये फॉल्ट अगर वोल्केनिक इरप्शन के फॉर्मेट में निकल के आ गया then it is okay, otherwise what will happen कि जो इसके सरफेस के फॉल्ट के जस्ट ऊपर में जो सरफेस है, because of the high pressure over there, because of the mass erosion, बहुत सारी चीजें हैं, वो दबाव एक, एक प्रेशर सहन करेगा और उसके कारण से ही वो सरफेस नीचे चला जाएगा।
और इस तरीके से वहाँ पर एक फॉल्ट डेवलप हो जाएगी। And by this all forces and all these means ultimately a mountain will develop, will be known as the block mountain. जैसे फॉर एग्जांपल सपोज मान लीजिए कि यही आपका सरफेस है, यहाँ पर जो है वो इस तरीके का मान लेते हैं कि स्ट्रक्चर है, this is a type of structure. यहाँ पर मान लेते हैं कि फॉल्ट इस तरीके से क्रैक आ गई है, ऊपर में लगातार आपको फोर्सेस मिल रहा है, फोर्स है, ठीक है। अब ये फोर्स आपकी बहुत सारी चीज़ों की हो सकती है, एटमॉस्फेरिक फोर्स भी हो सकती है, सॉइल हो सकता है, ह्यूमन हो सकते हैं, कोई और आइटम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। लगातार ये सारा सरफेस जो है, ये जो आपका थ्री डी एरिया है, ये लगातार आपसे एक फोर्स फील कर रहा है। तो व्हाट विल हैपन, जो ये क्रैक्स हैं इनके कारण से अगर ये सरफेस नीचे इस तरीके से शिफ्ट हो गया तो there will be a structure, ऊपर एक खाली सरफेस आ जाएगा। सिमिलरली यहाँ पर भी सेम चीज़ हो जाएगी, यहाँ पर भी इस तरीके से स्ट्रक्चर आएगा। तो what will happen here, one second, यहाँ पर ये सरफेस मान लेते हैं ऊपर ये चला गया, ये चला गया। अब आगे आपको कैसा दिखेगा, ये ये दिखेगा कुछ इस टाइप का, ये सरफेस ऐसा आ गया है, ये सरफेस कुछ ऐसा आ गया है, ये ऐसा आ गया है। अब क्या होगा, ऊपर में देखिए, ऊपर में कई सारे जो भी एजेंट्स हैं वो लगातार एक्ट कर ही रहे हैं, चाहे वो रिवर हो, वाटर हो, विंड हो, कुछ भी हो। विद द टाइम क्या होगा कि ये जो सरफेस होगा वो इरोड हो जाएगा और इस तरीके से इरोड होकर के एक माउंटेन सिस्टम बना लेगा। तो ये आपको देखने में फिर माउंटेन माउंटेन टाइप का दिखने को लगेगा। और माउंटेन के कारण से यहाँ पर अगर मान लेते हैं कि इसकी पीक है अगर, तो फिर आपको एक इसकी वैली भी मिल जाएगी। And this type of mountain will be known as block mountain. Clear हो गया? जैसे कि सतपुड़ा हो गया, विंध्यास हो गया, ये हमारे मेन लैंड इंडिया के ही आ, कह लीजिए कि जो होता है ब्लॉक माउंटेन्स हैं। क्लियर? तो जो अपलिफ्टेड ब्लॉक्स होते हैं they are known as horst, इसे जर्मन लैंग्वेज में हॉस्ट बोला जाता है, जो अपलिफ्टेड हो गए। और जो नीचे गिर गए हैं, जो वैली बन गई, उसे बोला जाता है graben. Clear? This is horst mountain, इसीलिए इसे हॉस्ट टाइप ऑफ माउंटेन भी कई बार बोला जाता है। तो जो ग्रेट रिफ्ट वैली है, यहाँ पर भी आपको एक ग्रैबन मिल जाएगा, वैली फ्लोर मिल जाएगा, राइन वैली में भी ग्रैबन मिल जाएगा, वॉसजेस माउंटेन में भी आपको हॉस्ट मिल जाएगी। तो कई सारे examples are there. Block mountain are also called as fault block mountain, क्योंकि ये फॉल्ट होने के कारण से ही बनी है। जैसे फोल्ड माउंटेन कैसे बनी है? फोल्ड माउंटेन या तो कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट के इंटरेक्शन से बनी है या फिर कॉन्टिनेंट ओशियन के इंटरेक्शन से बनी है। लेकिन फिलहाल यहाँ पर क्या हुआ है, फॉल्टिंग हुई है और फॉल्ट होने के कारण से because of the high pressure and the high mass the surface has gone down, वो नीचे चली गई है। नीचे चले जाने के कारण अल्टीमेटली क्या हुआ कि वहाँ पर एक तरीके की माउंटेन सिस्टम बन गई है and all this will be known as the block mountain system. Clear? And since they are formed due to faulting, ये सारी चीजें आपको समझ में आई गई हैं।
बाकी जो टेंसाइल और कंप्रेसिव फोर्स है वो तो देखिए लग ही रहा है, वो एनीवे ऐसा नहीं है कि वो नहीं लगेगा या इधर उधर होगा, वो तो लग ही रहा है, दे आर यूनिवर्सल। तो there are basically two type of fold mountain, sorry block mountain. एक होता है जिसे टिल्टेड ब्लॉक माउंटेन बोलते हैं, जहां पर हमारा जो सरफेस होता है वो टिल्टेड होता है, स्लोपी होता है। दूसरी होती है जो लिफ्टेड ब्लॉक माउंटेन होती है, जहां पर फ्लैट जो होती है वो टॉप होती है, लेकिन वो स्टीप स्लोप होती है। तो इस तरीके से बेसिकली टू टाइप ऑफ ये ब्लॉक माउंटेन पूरी की पूरी हमारी सिस्टम मिल गई। आगे अगर हम लोग बात किया जाए तो व्हेन द अर्थ की जो सरफेस है, जो क्रस्ट है इसका, वो बिकॉज ऑफ जितने भी टेंशन फोर्स, कंप्रेसिव फोर्स जो भी लग रहे हैं उसके कारण से बेंडिंग हो जाती है, और बेंडिंग के कारण से फिर अल्टीमेटली क्रैक जनरेट हो जाता है, जैसा कि ऑलरेडी हम लोगों ने अभी डिस्कस ही किया है। ये जो फॉल्ट होती हैं या जो क्रैक होती हैं in the volume of the earth crust across which there has been significant displacement of the block या ब्लॉक ऑफ क्रस्ट। तो लगभग लगभग हर जगह पर आपको इस तरीके की फिशर्स या फिर क्रैक्स मिल जा रही होती हैं। These faulted edges are usually very steep, washes और ब्लॉक फॉरेस्ट, ये सब राइन वैली की काफ़ी बड़ी-बड़ी होती हैं। तो जो फॉल्ट अकर हुआ है ये ऑलरेडी जो दो फोर्सेज हैं उनके कारण से हो रहा है। कई बार इसमें लार्ज फॉल्ट भी बन जाती है, और ये जो लार्ज फॉल्ट होती है with in the earth crust, ये अल्टीमेटली प्लेट टेक्टोनिक के एक्शन को, एक्शन के कारण से ही होती हैं। जैसे कई बार क्या होता है, जो सबडक्शन जोन में हैवी प्रेशर और क्रिएट हुआ है because of the melting of extra material into the mantle section, अब वो एक्स्ट्रा मटेरियल चला गया, एक्स्ट्रा प्रेशर आ गया, and because of the extra pressure extra temperature भी आ गया है, तो वो भी एक तरीके से लगातार interior, internal, endogenetic forces create कर रही है। तो जो एनर्जी रिलीज हो रही है associated with the rapid movement on active fault is the cause of the most earthquakes. In an active fault the piece of earth crust along a fault move over time. तो ये सारी चीजें ऑलरेडी आप लोग समझ ही गए हैं यहाँ पर क्या सिस्टम है, जो इसके पीछे का reason behind it and the physics and chemistry behind it, वो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। अगर इसके फोटोग्राफ को देखें तो देखिए यहाँ पर आपको दो तरीके का सिस्टम दिखेगा, जहां पर एक बोन टाइप का स्ट्रक्चर बनाया गया है। अलोंग द देखिए एक्सिस आपके दो फोर्सेस लग सकती हैं। These forces can be in term of compression, जहां पे ये कंप्रेस कर रहा है, तोड़ने की कोशिश कर रहा है, दबाव डाल रहा है, और दूसरा खींच रहा है, this is known as tension. इसके अलावा एक और तीसरी फोर्स भी लग सकती है, इसको हम लोग बोलते हैं शियर फोर्स, या इसे ही बोल सकते हैं टॉर्जन, जो कि बेसिकली इसे टॉर्क मतलब इस तरीके से मूव कराने की कोशिश कर रहे होते हैं। अब इसका मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए कि आपने कोई सपोज एक सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर लिया, put both of your hands on the margin of the stick, या जो भी आपने सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर लिया है दोनों के ही मार्जिन पे और छोर पे आप अपने हाथ को रखिए और ट्विस्ट कर दीजिए। ट्विस्ट करने पर जो भी स्ट्रक्चर आपको सामने देखने को मिल रहा है वो भी एक तरीके की फॉल्टिंग ही है। और इस तरीके का जो सरफेस, इस तरीके का जो फोर्स, इस तरीके की जो ट्विस्टिंग किया है आपने, इसे ही बोलते हैं शियर फोर्स या फिर टॉर्जन। ये टॉर्जन बेसिकली अर्थक्वेक स्ट्रक्चर को हम लोग फील करने के लिए, देखने के लिए यूज करते हैं। In fact in the civil engineering also we have torsion and, uh, we cal-, actually calculate the forces responsible due to the torsion and accordingly what changes undergo into the building structure we observe that in the system. हालांकि कई सारे सॉफ्टवेयर्स भी होते हैं जिनके थ्रू भी ये काम किया जाता है, बट, uh, जनरली क्या होती है, इस तरीके की सिस्टम हमें मिल रही होती है। क्लियर? इसी वजह से जो सिविल इंजीनियरिंग उसमें एक टॉपिक होता है, उसमें एक सब्जेक्ट होती है जियो इंजीनियरिंग। उस जियो इंजीनियरिंग बेसिकली यही सब चीज़ें आप लोगों को, मतलब कोई, कोई अगर सिविल इंजीनियरिंग आप में से होगा तो उसे पता होगा कि ये सारी चीज़ें उसमें सिखाई पढ़ाई जाती हैं। उसमें फॉल्ट्स दिखाए जाते हैं, उसमें रॉक सिस्टम दिखाई जाती है, उसमें अलग-अलग तरीके के टेक्सचर्स दिखाए जाते हैं। तो ये सारे सिस्टम बेसिकली यही होता है जहाँ पर आपको एक पूरे के पूरे सिस्टम को, जियोलॉजी को समझाया जाता है ताकि आप बेसिक्स जान जाइए and then you can apply those basics into the building structures. Now अब हमारे पास जिस तरीके से हम लोग फोल्ड माउंटेन में टाइप ऑफ फोल्ड देखे थे, वैसे ही हम लोग ब्लॉक माउंटेन में हम लोग टाइप ऑफ फॉल्ट देखते हैं। And there are again number of faults. थोड़ा सा टफ जरूर पड़ता है because this is something very unusual and impractical and very, uh, tough to, uh, assume. बहुत ही टफ होता है कि आप अपने माइंड में इसका स्ट्रक्चर बना पाएं, लेकिन फिर भी कोशिश करते हैं एक बार। देखिए, एक फॉल्ट होती है जिसे हम लोग बोलते हैं normal fault. This is quite normal and this can easily be observed anywhere, कहीं पर भी आप इसे देख सकते हैं। नॉर्मल फॉल्ट के अलॉन्ग में जो ब्लॉक्स ऑफ द रॉक होते हैं एबव द फॉल्ट लाइन नीचे चली जाती है, जैसा कि अभी हम लोगों ने देखा था कि मान लेते हैं कि ये स्ट्रक्चर है, this is the structure and here comes a block, मतलब फॉल्ट आ गई है। तो ये जो फॉल्ट फोल्ड है, ये जो स्ट्रक्चर है नीचे चला गया है, या फिर ये ऊपर या नीचे जो भी करना चाहें आप उस तरीके से कर सकते हैं। तो ये जो block of the rock above the fault plane slide down relative to the other block, तो यहां पर आपको ये जो स्ट्रक्चर, ये फॉल्ट मिल रही है, this is a normal fault, ये नॉर्मल फॉल्ट आ जाती है, ठीक है। तो stress that pull rock apart cause normal fault, earthquake one of the normal fault एक तरीके से है, अर्थक्वेक के कारण से भी फिशर्स स्ट्रक्चर्स जनरेट हो जाते हैं and they are near the boundaries where tectonic plates are moving apart, जैसे कि ग्रेट रिफ्ट वैली हो गई, यहाँ पर आपको इस तरीके का नॉर्मल फॉल्ट मिल जाएगा। एक दूसरी होती है जिसे रिवर्स फॉल्ट बोला जाता है। रिवर्स का मतलब क्या होती है? उल्टा, और उल्टा जब भी कोई फॉल्ट उल्टा आएगा that will be known as reverse fault.
तो along a reverse fault the block of the rock above the fault plane moves up relative to the other block. Stress that presses rock together cause a reverse fault and these fault can occur near collision zone boundary. अभी आपको और बेटर तरीके से क्लियर होगा। यहाँ पर देखिए फोटोग्राफ से, फोटोग्राफ से काफी चीजें क्लियर हो जाएँगी। देखिए one second, let me erase it. या अब देखिए यहाँ पर ये सपोज हमारा कोई स्ट्रक्चर है, this is suppose any structure, और अगर ये स्ट्रक्चर देखिए इस तरीके से अगर ये कंप्रेशन, कंप्रेशन नहीं है टेंशन फील कर रहा है, and because of the tension अगर ये सरफेस यहाँ पर ये फॉल्ट हुआ है और इस फॉल्ट के कारण से ये इधर वाला स्ट्रक्चर नीचे चला गया, this will be known as a normal fault. Clear? लेकिन अगर ये इस तरीके से ना जाकर के हॉरिजॉन्टली मूव कर गया है, मतलब नीचे तो गया ये, साथ ही साथ में हॉरिजॉन्टली ये रिवर्स मूव कर गया है। अब यहाँ पर क्या होगा, सपोज मान लेते हैं कि ये जो पहला वाला स्ट्रक्चर है, ठीक है, this is the, this was the structure and, uh, यहाँ से क्रैक आ गई। क्रैक कभी भी देखिए स्ट्रेट लाइन में नहीं आती है, क्रैक हमेशा वीकर सरफेस की ओर में होती है और इसी वजह से एंगल पे होती है। अब यहाँ पर देखिए जब ये एंगल पे रहेगी तो ऑब्वियसली एक चीज़ नीचे चली जाएगी, तो ये सरफेस कुछ हमारा नीचे चला गया। लेकिन ये नीचे जाने का मतलब ये नहीं है कि it has moved in horizontal direction also, no. अगर आप इसे एक्स्ट्रा फोर्स लगा करके नीचे लेकर के आते हैं तो फिर अगेन आपको ये वापस से जो पुराना स्ट्रक्चर है आपका वो मिल जाएगा। लेकिन रिवर्स फॉल्ट में ऐसा नहीं है। रिवर्स फॉल्ट में ये जो स्ट्रक्चर था वो मूव होकर के इधर आ गया है। अब यहाँ पर क्या होगा, जब भी आप इसे लेकर के आएँगे तो this will be like this, मतलब जो आपका पुराना स्ट्रक्चर है वो आपको नहीं मिल पाएगा। यहाँ पर एक जो फॉल्ट आई है that is not normal in nature, they have reversed its nature, और इसी वजह से यहाँ पर जो रॉक्स होती हैं वो कोलिजन बाउंड्री के अंतर्गत ही होती है, मतलब कोलिजन के दौरान में बन जाती हैं जहाँ पर इस तरीके की फॉल्ट मिलती है हमें। क्लियर? वन सेकेंड, यहाँ से आपको और भी एक क्लैरिटी आ जाएगी देख करके। This is a three D figure. यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये ट्रांसफॉर्म हुई है। अगेन यहाँ पर एक फ्रैक्चर लगाएँगे, दिस विल कम डाउन और ये हो जाएगी एक तरीके की नॉर्मल फॉल्ट। लेकिन वही अगर यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो this has, uh, moved in horizontal direction also, और अगर आप इसे मूव नीचे भी करेंगे तो ये केवल और केवल यहीं तक आएगा और this will be like this, यहाँ पर स्ट्रक्चर बन जाएगी। तो ये एक तरीके का क्या बन गया, this is a reverse fault. Clarity आ गई होगी कुछ, क्या दिक्कत है यहाँ पर। आगे नेक्स्ट यहाँ पर थोड़े से और भी फॉल्ट्स होती हैं, अगर इसे आप सब डिवाइड करते जाएँगे, थोड़ी सी और डिटेल में जाएँगे तो एक होती है जिसे स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट बोला जाता है। स्ट्राइक का मतलब ये होता है अ क्रैक, एक क्रैक के अलोंग जब कोई फॉल्ट होती है या एक क्रैक के अलोंग अगर कोई स्लिप मिलती है तो उसे हम लोग बोलते हैं स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट।
This is also known as transcurrent fault. The plane of the fault is usually near vertical and the block move lit, uh, laterally either left or right with a little vertical motion. तो यहाँ पर एक तरीके से आप बोल सकते हैं this is a kind of reverse fault. Reverse fault एक तरीके से आपको दिखेगी। अगर इसके फोटोग्राफ को देखेंगे तो और बेटर क्लैरिटी आ जाएगी। This is strike slip fault. अगर आप देखेंगे तो this is something, this, this is actually looking like a normal fault, लेकिन ये नॉर्मल नहीं है। नॉर्मल क्यों नहीं है? क्योंकि इसका मूवमेंट केवल और केवल हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में नहीं है, this has moved in vertical direction also, थोड़ी सी इसकी मूवमेंट है, तो ये नॉर्मल नहीं रह गया, ये एक तरीके का रिवर्स में बदल गया है। This is a type of reverse fault. Clear? इसके अलावा नेक्स्ट आती है हमारी नॉर्मल, सॉरी ट्रांसफॉर्म फॉल्ट। अब ये ट्रांसफॉर्म फॉल्ट क्या चीज़ है, पहले एक बार फोटोग्राफ देख लीजिए, फिर आपको ज़्यादा बेटर क्लैरिटी आ जाएगी। This is transform fault. यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमारा दोनों, एक तो continental, this is continental crust and this is again second continental crust. यहाँ पर दोनों के बीच में एक ट्रांसफॉर्म बाउंड्री है and along that there is a transform movement. एक तरीके से आप लोग ये बोल सकते हैं कि जो हम लोगों ने कन्वर्जेंट बाउंड्री, डाइवर्जेंट बाउंड्री और एक दूसरे के बीच में ट्रांसफॉर्म बाउंड्री देखी थी, that is the same thing again. Because of that transform boundary we are observing a fault that is known as transform fault. Clear? तो वही ये ट्रांसफॉर्म फॉल्ट है। तो special class of strike slip fault, इसी का एक स्पेशल केस हो गया जहां पर transform fault of the transform boundary it forms a plate boundary. तो this is a plate boundary, जैसा कि ऑलरेडी हम लोगों ने देखा। एग्जाम्पल के रूप में आप बोल सकते हैं जैसे San Andreas fault, San Andreas fault USA, ये यहीं की है। इनफैक्ट इस फॉल्ट के बारे में अगर आप देखेंगे तो बिकॉज ऑफ दिस फॉल्ट एक घर बचा है ऐसा जहां पर बॉर्डर एरिया पे आ गया। This is along the boundary line US और कनाडा के बीच में। अब उस घर के पास ऑप्शन था either to take the his house into the territory of the Canada और USA. Now it all depends on that person who is owning that house. अगर वो अपने गेट को, ओपनिंग को अगर वो कनाडा साइड में रखता है तो he is a Canadian citizen. अगर वो अपने गेट को, डोर को यूएस में रखता है तो he is a US citizen. तो हालांकि उसने फिर कनाडा साइड में ओपन किया था और वो एक कैनेडियन बन गया। तो ये एक तरीके का एग्जाम्पल होता है ट्रांसफॉर्म फॉल्ट के अलॉन्ग में। You can watch it on YouTube और काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके से दिखाया गया है। That is a very interesting fact in the world geology. Transform fault is the only type of strike slip fault that is classified as plate boundary. Already हम लोगों ने देख लिया इसके बारे में। Most of these faults are hidden in deep ocean, क्योंकि यहाँ पर ही जो ओशन ओशन फॉल्ट्स होती हैं जनरली ये वहीं पर देखने को मिलती हैं, because they are you can say very uniform type of faults. और जो ओशन ओशन होता है एक तरीके का यूनिफॉर्म सरफेस ही होता है if you are observing it comparative study.
When they are offset, divergent boundary is, uh, short zigzag resulting from sea floor spreading. और इस तरीके से हमारा ये मोस्टली जो चीज़ यहाँ पर बताई गई है वो सारी ट्रांसफॉर्म से रिलेटेड ही है। तो एक क्लैरिटी आ गई होगी, this is what a strike slip, या फिर कह लीजिए कि एक तरीके का रिवर्स फॉल्ट ही है। एक और होती है जिसे हम लोग बोलते हैं ऑब्लिक फॉल्ट। ऑब्लिक का मतलब क्या होता है? Along angle, this is along an angle. तो जब भी अलोंग एन एंगल अगर कोई मूवमेंट होती है तो यहाँ पर देखिए this is going in this transform direction as well as in a horizontal transform direction. तो अभी क्या होता, अगर मान लीजिए केवल और केवल ये सिंगल डायरेक्शनल होता तो हमें कुछ स्ट्रक्चर इस तरीके का दिखता। अगर सिंगल डायरेक्शनल होता तो ये यहाँ पे है तो ये ऊपर चला आता, ये नीचे चला आता, this is something like this, ऐसा हो जाता, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो कैसा हो गया, ये इधर गया, साथ ही साथ में ये ऊपर नीचे हुआ है ना, साथ ही साथ में इधर उधर भी हो गया, इधर उधर होने के कारण से अब ये इधर पीछे भी मूव कर गया। तो समझ में आ रहा होगा आपको चीज़ें कि ये पीछे भी मूव कर गया है। तो सिमिलरली देखिए ये आगे पीछे हुआ और ये ऊपर नीचे भी चला गया, तो ये डबल फॉल्ट है, वो भी not in a perpendicular angle but on a certain angle, इसी वजह से इसका नाम रखा गया ऑब्लिक फॉल्ट। तो ये ऑब्लिक फॉल्ट है एक तरीके की। इसके बारे में देख लीजिए ऑब्लिक फॉल्ट। तो fault which is, which has a component of dip slip and a component of strike slip is termed as oblique. तो all these things are basically interrelated, all these things are kind of a similar concept, बस ये है कि ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे अलग-अलग कर दिया गया है। Nearly all the faults have some component of both dip slip and strike slip. जो डिप स्लिप होती है उसके बारे में भी देख लेते हैं क्या चीज़ है। डिप स्लिप का एग्जांपल देखिए, पहले फोटोग्राफ देख लेते हैं, फिर आपको ज़्यादा बेटर क्लैरिटी आ जाएगी। Dip slip is something like this. यहाँ पर आपका जो मूवमेंट है ये देखिए ऊपर नीचे हो गया है, दिस इज ऊपर नीचे, ठीक है, बट यहाँ पर हॉरिजॉन्टल मूवमेंट नहीं है। तो आप ऑब्लिक और डिप स्लिप में केवल डिफरेंस ये कर सकते हैं कि in the oblique we can say कि oblique is a function of dip slip as well as strike slip. तो दोनों का ये मिक्स्ड फॉर्मेट है। लेकिन केवल अगर डिप स्लिप देखना है तो this is in oblique any angle, horizontal movement है या फिर वर्टिकल मूवमेंट है, सिंगल मूवमेंट होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, this is a dip slip fault. These faults can either be normal और रिवर्स, इट ऑल डिपेंड, दोनों ही तरीके की हो सकती है। नॉर्मल फॉल्ट में जो हैंगिंग वॉल है, दिस इज हैंगिंग वॉल, यहाँ पर देखिए हैंगिंग वॉल है, displaced block of the crust जिसे बोलते हैं, दे मूव डाउनवर्ड एंड फुट, इस तरीके से हमारी सिस्टम हो जाती है। तो यहाँ पर मोर और लेस जो चीज़ें हैं वो आपको समझ में आ गई होंगी, एक बार इसे रीड कर लीजिएगा। जो technicality behind these concepts are there we have already discussed.
और बाकी जो थ्योरीज वगैरह हैं वो आप खुद पढ़ सकते हैं विद द स्लाइड्स। तो ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं। बाकी आगे अगर बढ़ा जाए तो हमारे पास कुछ क्वेश्चंस हैं आज के प्रैक्टिस के लिए, and these are like, uh, first question, discuss the type of fault present in the Himalayan mountain series. और दूसरा क्वेश्चन आप लोग discuss the mountain building process and its driving force. इन दोनों क्वेश्चन को आप लोग 300 वर्ड में लिख करके recognition I S at gmail dot com पे भेज सकते हैं फॉर योर फीडबैक। और यहाँ जो ईमेल एड्रेस है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगी, उसके थ्रू जा करके अपने आंसर को लिखिए, 300 वर्ड में लिखिएगा। हमेशा एक फ्लो चार्ट, डायग्राम ये सब मेंशन करके भेजिएगा। अगर आपको कोई डाउट होता है तो फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट वीडियो की टॉपिक देख लीजिए। These are the topics like, uh, geosynclinal process, isostasy. बाकी अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप इन सोर्सेज का यूज़ करके अपने डाउट्स को, अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हैं। It will be better and preferred if you send us email. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.